हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं jay shankar jha और आप देख रहे हैं career point nawada by jay shankar jha। आज मैं आप सबों के लिए यह चौदहवां वीडियो लेकर आया हूं। चूँकि चैप्टर यह तेरहवां है तो आप लोग थोड़ा कंफ्यूज हो गए होंगे, जो चैप्टर तेरहवां है तो चौदहवां वीडियो हिंदी से कैसे हो सकता है। लेकिन मैं आप लोगों को बता दूं, एक वीडियो जो आपके जितने भी पाठ हैं उसके लेखक का नाम और पाठ का विधा, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है, अगर वो एक वीडियो आप देखते हैं तो आपको दस मार्क्स मिलेगा, कम से कम पंद्रह मार्क्स तक उससे आ सकता है। तो वह वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। तो अभी और उसके बाद जितने भी चैप्टर हैं बारह, उस बारह चैप्टर का जो भी important objective हो सकता है उसको हम आपको बताए हैं। और आज मैं तेरहवां चैप्टर लेकर आया हूं, जो कि चैप्टर का नाम है शिक्षा और लिखे हैं ये जे कृष्णमूर्ति। तो आप हमारे साथ बने रहें। कॉमर्स के छात्र हैं या साइंस के छात्र हैं या आर्ट्स के छात्र हैं, हिंदी और इंग्लिश में कोई भेदभाव नहीं है, तीनों फैकल्टी के लिए सेम है। बस साइंस कॉमर्स का हिंदी एग्जाम एक साथ होगा और आर्ट्स का अलग होगा। तो आप वीडियो देख सकते हैं। लेकिन कॉमर्स के जो भी स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ उनके लिए अकाउंट्स, बीएसटी और ईपीएस या इकोनॉमिक्स का वीडियो, वीडियो लगातार अब से अपलोड होगा। तो आप हमारे साथ बने रहें। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे द्वारा दिए गए किसी भी वीडियो की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंचे और आपकी तैयारी को एक अलग आयाम मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह सेशन। पहला जो प्रश्न है वो है शिक्षा शीर्षक निबंध के निबंधकार हैं। तो इसका आंसर आप लोग जान ही गए होंगे, जे कृष्ण मूर्ति है, घ इसका राइट आंसर होगा। दूसरा जो प्रश्न है, शिक्षा पाठ की विधा है। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी पाठ की विधा याद रखना। तो आपको तो मैं प्रत्येक चैप्टर में बताया ही हूँ पाठ का विधा, लेकिन आपको जो पहला वीडियो है पाठ के विधा पर, तो उसमें एक ट्रिक के साथ बताया गया है ताकि आप उसको देखेंगे तो आपको याद हो जाएगा, तो आप उन्हें जरूर देख लें। तो इस प्रश्न का जो उत्तर होगा वो हो जाएगा संभाषण, ऑप्शन को इसका राइट आंसर होगा। तो चलिए देखते हैं तीसरा प्रश्न। तीसरा जो प्रश्न है वो है जे कृष्णमूर्ति किस रूप में देखे जाते हैं। जे कृष्णमूर्ति किस रूप में देखे जाते हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दूसरे बुद्ध। पहला ऑप्शन दिया हुआ है महामनीषी, तपस्वी, सुकरात। तो मैं यहाँ पे ऑप्शन नहीं उतना बताने वाला हूँ क्योंकि टाइम का दिक्कत हो सकता है, टाइम ज़्यादा लग जाएगा और आप लोगों को टाइम इन्वेस्ट नहीं करवाना है, कम समय में अधिक आपको नॉलेज देना है। तो इसलिए तीसरा का जो सही उत्तर होगा वो हो जाएगा दूसरे बुद्ध, यानी कि कृष्णमूर्ति को दूसरे बुद्ध के रूप में जाना जाता था, लोग देखते थे। चौथा जो प्रश्न है वो है जे कृष्णमूर्ति का जन्म किस राज्य में हुआ था। जे कृष्णमूर्ति का जन्म जो हुआ था वो आंध्र प्रदेश में हुआ था। ऑप्शन का बिल्कुल राइट आंसर है।
आपको कोई भी डाउट, कोई भी क्वेरी हो तो आप हमारे लिए कमेंट सेक्शन में आप मैसेज छोड़ सकते हैं। आप जो कमेंट कीजिए, आपको जो डाउट होगा उसको क्लियर किया जाएगा। पांचवा प्रश्न है, लॉर्ड बेटर किन में विश्व शिक्षा के रूप देखते थे? लॉर्ड बेटर किन में विश्व शिक्षा के रूप देखते थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जे कृष्णमूर्ति में। जे कृष्णमूर्ति में लॉर्ड बेटर विश्व शिक्षा के रूप देखते थे। जे कृष्णमूर्ति में किस कौन देखते थे विश्व शिक्षा के रूप में? तो लॉर्ड बेटर। देखिए यहाँ से एक दो objective बन सकता है, विश्व शिक्षा के रूप में जे कृष्णमूर्ति को कौन देखते थे? तो उसका उत्तर हो जाएगा लॉर्ड बेटर। तो आंख बंद करके, दिमाग बंद करके पढ़ाई नहीं करना है, आपको कंसेप्ट पे सम, को ध्यान देना होगा ताकि क्वेश्चन कुछ भी हो, किसी भी प्रकार से आए, आपको सही उत्तर देना है। आपको 50 objective जो होगा हिंदी का उसमें से 50 लाना है। क्वेश्चन तो 100 रहेगा, नहीं आपको 100 में से 50 बनाना है, उसमें से आपको 50 में 50 लाना है। आप लगातार हमारे साथ जुड़िए। रात के 9 बजे मैं आप लोगों के लिए हिंदी, अभी तो objective दे रहा हूँ, फिर सब्जेक्टिव होगा, एक एक बातों को ठीक ढंग से पढ़ाया जाएगा, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें अगर नहीं किए हैं तो। छठा प्रश्न है, the first and last freedom किसकी कृति है? The first and last freedom किसकी कृति है? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा जे कृष्णमूर्ति का। The first and last freedom, यह जो कृति है वो जे कृष्णमूर्ति का है। सातवां है, जे कृष्णमूर्ति के संबंध में कौन सा तथ्य सही है? जे कृष्णमूर्ति के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो पहला जो ऑप्शन है यहाँ पे तो ऑप्शन पढ़ना पड़ेगा, वे प्रायः लिखते थे। दूसरा है वे उपन्यासकार थे। तीसरा है वे प्रसिद्ध नाटककार थे। और चौथा जो ऑप्शन है वह है वे प्रायः बोलते थे, संभाषण करते थे। तो ये इसका सही उत्तर होगा, वे प्रायः बोलते थे, संभाषण करते थे। देखिए आपका जो यह पार्ट है शिक्षा, वो संभाषण है और जे कृष्णमूर्ति के द्वारा लिखा गया है। तो आप जे कृष्णमूर्ति को देख रहे हैं तो आप यहाँ पे संभाषण देख रहे हैं, तो यहाँ पे आप टिक कर सकते थे। अगर आपको आंसर के बारे में कुछ भी आइडिया नहीं है तब, अगर आपको आइडिया है तब तो जो सही है वो उसको टिक कीजिए, लेकिन अगर आपको आंसर एग्जैक्टली पता नहीं है तो आप थोड़ा दिमाग का उपयोग करके सही उत्तर को आप भाप सकते हैं और सही उत्तर दे सकते हैं। आठवां प्रश्न है, जे कृष्णमूर्ति का जन्म कब हुआ था? देखिए देखते हैं जे कृष्णमूर्ति का जन्म कब हुआ था, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा 12 मई अठारह सौ पंचानवे ईस्वी को। जे कृष्णमूर्ति का जन्म 12 मई अठारह सौ पंचानवे ईस्वी को हुआ था।
नौवां प्रश्न है, जे कृष्णमूर्ति का पूरा नाम था। जे कृष्णमूर्ति का पूरा नाम था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जिद्दू कृष्णमूर्ति। जे का अर्थ हो गया यहाँ पे जिद्दू। क्वेश्चन पूछेगा जे का अर्थ क्या, जे कृष्णमूर्ति के नाम में जे का क्या अर्थ होता है, तो जे का नाम क्या होता है, आपको वहां पे बोलना है जिद्दू। देखिए होता क्या है, तो क्वेश्चन सेम रहता है, क्वेश्चन सिलेबस से रहता है, लेकिन कुछ अगर उसमें अपना हिसाब से क्वेश्चन को सेटिंग कर देता है तो स्टूडेंट्स एक निकलते हैं एग्जाम हॉल से, बोलते हैं क्वेश्चन बहुत टफ था, जबकि ऐसा कुछ नहीं रहता है, क्वेश्चन वही रहता है, सिलेबस से ही रहता है, लेकिन <clears throat> आपका जो समझ जो छोटा है वो विकसित नहीं है, उसके कारण आप समझ नहीं पाते हैं। तो चलिए दसवां जो प्रश्न है वह है कृष्णमूर्ति के पिता का क्या नाम था। कृष्णमूर्ति के पिता का क्या नाम था, तो इसका हो जाएगा नारायण जिद्दू। कृष्णमूर्ति के पिता का नाम था नारायण जिद्दू। कृष्णमूर्ति के पिता का नाम क्या था, तो नारायण जिद्दू। चलिए देखते हैं ग्यारहवां प्रश्न। ग्यारहवां प्रश्न है, मां की मृत्यु के समय कृष्णमूर्ति की आयु क्या थी। मां की मृत्यु के समय कृष्णमूर्ति की आयु क्या थी, तो इसका राइट उत्तर हो जाएगा दस वर्ष। जब जे कृष्णमूर्ति अर्थात जिद्दू कृष्णमूर्ति के मां की मृत्यु हुई तो उस समय में कृष्णमूर्ति का आयु जो था वो दस वर्ष था। ऑप्शन ख इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब जो बारहवां प्रश्न है वो है मेधा और किसका परस्पर बैर है। मेधा और किसका परस्पर बैर है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा भय का। मेधा और भय, मेधा और किसका परस्पर बैर है, तो मेधा और भय का भय जो डर होता है उसका परस्पर क्या है, तो बैर है, दुश्मनी है। वैर का मतलब होता है दुश्मनी। तेरहवां प्रश्न है, शिक्षा का उद्देश्य क्या है। शिक्षा का उद्देश्य क्या है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा संपूर्ण उन्नयन। शिक्षा का उद्देश्य क्या है, संपूर्ण उन्नयन। शिक्षा का उद्देश्य क्या है, संपूर्ण उन्नयन। चौदहवां प्रश्न है, जे कृष्णमूर्ति किशोरावस्था में किस संस्था से जुड़े थे। जे कृष्णमूर्ति किशोरावस्था में किस संस्था से जुड़े थे, तो इसका जो राइट उत्तर होगा वो हो जाएगा, राइट आंसर इसका हो जाएगा ग, थियोसोफिकल सोसाइटी से। जे कृष्णमूर्ति किशोरावस्था में जुड़े थे थियोसोफिकल सोसाइटी से। तो ये था शिक्षा जो जे कृष्णमूर्ति के द्वारा लिखा गया था उससे important objective. और आज आप लोगों का जो है वो गद्य खंड खत्म हो गया। अब कल से जो काव्य खंड प्रारंभ करेंगे या ग्रामर सेक्शन का, तो आप लोग कमेंट में बताइएगा जो व्याकरण बता दूं कल से या काव्य खंड खत्म करूं, तो आपके हिसाब से ही अगला होगा। तो आप हमारे साथ बने रहें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें। हाँ, एक बात और मैं आप लोगों को बता दूं, जो थोड़ा आप चैनल को शेयर कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, ताकि आपके फ्रेंड्स के पास भी यह वीडियो पहुंचे, उन्हें भी मदद मिल जाए और थोड़ा चैनल को भी ग्रो होने में मदद मिले, क्योंकि नया चैनल है और इस पर भी थाउजेंड आवर्स जो बचा हुआ है लाइव आने में, अगर थाउजेंड आवर्स अगर हो जाएगा तो लाइव हम आ सकते हैं, तो आप लोगों के साथ डायरेक्ट इंटरेक्ट होगा। तो इसके लिए थोड़ा आप लोग हेल्प कीजिए और इसको थोड़ा शेयर की दीजिए कर दीजिए। चलिए ठीक है, तो अभी के लिए आप सबसे मैं विदा लेता हूँ।